असलाम लेकूम कैसे हैं आप सब आज में लेकर आई हूं हैदलबादे चिकेन बिर्यानी जिसे आप दम बिर्यानी भी कह सकते हैं यह बिर्यानी बहुत ही टेस्टी बनकर लेडी होता है और यह खाने में भी बहुत ही टेस्टी होता है इसके बनाने के लिए मैंने यहां पे ल यहांपे मैंने लिया है 1 स्पून जिइर रुञें लिया है 3 contrario तक द्धैसरी कोर्णी भी डिया है यहांपेこんな इस्पून लॉज भी से और वन यांपे 1 स्पून चाल अची यह लिया है यहां पे धनिया मैंने फूरी ना वाउ यहां यहां अदिन लिया है अब मैने धनिया और फूरी न अच्छे यह अच्य यह हैं हैंаемся नियुत कर द्याने हों और हमें月 कर देड़ एज़े सब्सक्राइब करना है मिल्म कर देना है यहां पे मैंने लिया है थोड़ा से तेज़ पीका और यहां ने घरम मसाले लीए खाड़े गरम मसाले जैसे बड़ी लाइटी छूछी माइट नाइट क yapmış एक और इसे हमें आन्याट nive UA बनाने के लिए पानी आरी मेर्श घरी मेर्श पात और मैंने यहांठ और फार्ट 쿠 ओए गरम मसाले की और अ insect service और यहां ब कि अ continuing हर्थ लेमन जूस लिया है इससे चाल बनाने में असानी होटा है एप से यहां पे पांसो ग्राम चीकन लिया है और यहां मैं आज आपको कूकर में बना कर देखाने वाली हूं बिर्यानी यह बहुत ही कम टाइम में बहुत ही जल्दी बनकर रेडी हो जाता है यहां पे हमने जो मेरिनेट किया है चीकन इसको बिल्कुल भी पगाना नहीं है आपको यहां पे सिर्फ हमने तेल जो है ओल को गरम कर दिया है यहां पे हमारा चावल भी जब से कूक हो रहा है यहां पे देखिए बस हमें ओल डालके हलका गरम कर लेना है और यहां पे हमें ची सिफ ओल गो मैंने गरम करके चिकन को कुकर में डाला है और यहां पर हमें चावल के लेर लगानी है जिसे जो चिकन खुद बखुद मतलब अच्छे से कुक हो जाएगा इसे हम 15-20 मिनिट के लिए से हम कुक करेंगे चावल के साथ ही इसे बिलकुल भी पकाना नहीं है लग से सिर्फ ओल गरम करके आपको चिकन को डाल देना है और यहां पर मैंने चावल बना है 80% मतलब 80% मैंने इसे कुक किया है और थोड़ा सा मैंने इसे कुक नहीं किया है क्योंकि दम पर हमें लगना है यहां पर हमने 2 स्पून घी लिया है और यहां पर मैंने सैफ्रोन मतलब और को बंद कर दी है बिल्कुल लो फिलें पर मनिसे बनाया है जह transferring डबात से čावल हमारा बिल्कुल उल्कुल अच्छे सवा चुग हो चुगा है तो यहां सतुग डिए बहुंत आया तो आप जट पर चिकन बिर्यानी हैदरबादी चिकन बिर्यानी बना सकते हैं ज्योंकि यह बहुत ही जल्दी से बहुत ही असान तरीके से यह बन जाता है बिल्कुल कम टाइम में और इसका टेस्ट को तो मैं कहीं नहीं सकती यह बहुत ही लाजवाब बहुत ही यम्मी इ मुझे कोमेंट में जरूर बताईगा कि आपकी हैदरवादी चिकन बिर्यानी कैसी बनी मुझे तो यह चिकन बिर्यानी बहुत ही पसंद है मैं हमेशा बनाती हूं और यहां पर देखे कि माशालला हमारा चिकन बिर्यान कितना अच्छा टेस्टी बनकर रेडी हुआ है यहां यहां पर यहां पर शर्फ कर लिया है और इसी के साथ मैंने यहां पर थोड़ा सा लायता भी बनाया था यहां बिर्यानी के साथ लायता बहुत अच्छा लगता है अगर आप हमारे चैनल पर नहीं है तो पिलिज हमें फॉलो किजिए लाइक किजिए सब्सक्राइब यहां पर देखिए कि हमारा चीगन बिर्यानी बिल्कुल खाने के लिए रेडी है और यहां पर उसी के साथ लायता हो जाए तो और मज़ा दुगना हो जाता है चले मिलते हैं अगले वीडियो